बड़ी खबर आपको बता रहे हैं धार से जहां वोटिंग के बीच मौसम बदला है कई लाखों में तेज हवाई चल रही हैं बारिश हुई है और बारिश के साथ साथ जम कर ओले भी गिरे हैं तो बदला है मौसम वोटिंग की प्रक्रिया जारी है ऐसे में यहां मौसम का कर गिरे हैं तो मद्यप्रदेश में चौथे और आखरी चलंड में इन आठ सीटों पर बोट डाले जा रहे हैं धार उन में से एक है तस्वीर आपको दिखार देखे कितनी तूफान यहां पर आया हुआ है तेज हवाई जोड़दार बारिश और उसके बाद कई इलाकों मे तो ओले भी गिरे हैं आप दस्वीरों को देखकर समझ सकते हैं किस तरह से यहां पर जब मौसम बदला तेज हवाई शुरू हुई इसके बाद लोगों में अफ्रत अफ्री मच गई यहां देखिए शामियरा उर्तावा देखकर समझ सकते हैं कि यहां पर कितनी तेज है तो ऐसे में अब अगर ऐसी ही मौसम रहता है तो वोटिंग की प्रक्रिया धीमी हो सकती है क्योंकि मद्दाता ऐसी परिसितियों में घर से बाहर निकलने का जो फैसला है किस तरह से लेते हैं क्योंकि अभी वक्त बचा हुआ है लेकिर हम लगातार आपसे अपील कर रहे हैं कि देखिए आप अगर आपके शेत्री पे पोलिंग हो रही है तो आज यह वोट देने का अवसर अपने हाथ से ना जाने दे हर हाल में पोलिंग बूद तक पहुचे पूरी साफधानी बरत्ते हुए मताधिकाल का इस्तेमाल जरूर करें और उसके बाद अपनी तस्वीर न्यूज 18 को भीचे हम आपकी तस्वीर आपके नाम आपकी लोकेशन के साथ दिखाएंगे और धार में यह देखिए मौसम बदला है और बदले हुए मौसम क बाद किस तरह तक्सीरें वहाँ पर देखने को मिली है वीडियो आपके तीजी स्क्रीन पर आप देख पा रही है आठ सीटों की जंग है साथ चर्णों में देश में चुनाव होना है नवीन महर धार से जुड़ गया हमारे साथ फोन लाइन पर नवीन यह वीडियो बता र करेक्शन पढ़ी है और तीनवे तक मद्दान जो है वह करीज़ साथ परसंड पर रहा लेकिन जैसे है यहां पर ज영 हंपर जो है यह हाँ आ तेजह फोनावी चलना शुरू है बारिश हुए और बारिश के तो पुरे जिल्रमे निला को में भी बारीश हुई है और अब गया तो इन सब के चलते एंगे हम वहरी वार चुका है और यहां से इस पर लेकिन अभी हाला दिये हैं कि अभी हवा यांपर रुकी हुई है वो पानी भी थमा हुआ है तो कुछी देर में जो है यह टेन्ट की वस्ता जो है जिला परशाशन वाला जो है वो ठीक कर लियाई बहुत दन्यमाद नवीन आपका पूरी जानकारी के लिए और अब बात लिए तो वहीं ठानला के करंचपारा मद्दान केंद्र पर भी टेंट हवा में उल गए जावो की तस्वीरे कई मद्दान केंद्रों पर जो टेंट लगाए गये थे गर्मी से राहत ताकि वहां पर मिल पाए बहुत धराशाइग होगे जावा लोक्तवा सीट के लिए बद्दान की तुट्या जारी है लेकिन आप देश इतने का अचनक से जावा जिले में मोसम ने बदला हुआ है और पर बारिश देखने को मिल रहे हैं जावा विधान साब की बात करें तो यहाँ पर भी बादल चागा है और अभी समय जो कर पांच बजे हो रहा है और अभी से आप देखेंगे चाड़ों तरफ अंधिरा चागाया है बादल चाय हो गए हैं हलकी बुन्दा बांदी हो रही और बिजली चमक रही है जो मोसम के बदलाओ के कारण अभी जो मत्तदान के अंदर है गयमेंट चत्र की बात करें तो जो टेंट लगाये थे वो टेंट ऊड़ गाये हैं और मत्तदान केंदरों पर भी अब वैसी भीड नहीं दिखाए दे रही है ब्रेंसिंग राठोड न्यूज एटीन जावुवा शाजापूर में भी मौसम का मिज़ाज बदला है तेज हवाई चली है जोड़दार बारिश हुई है कई जगव पर ओले भी गिरे हैं और कई मद्दान केंदरों पर पंडाल यहां खराब हो गए बारिश ओले गिरने से मद्दान की प्रख्रिया प्रभावित हुई है प्रभावित हो गया और इसके कलते हैं कई मद्दान की तो बहाएं पर बारिष के सही toothpaste है जोड़गर वारिश के साथ आप ऊले लिक भी चुक्ति ए तस्वीरों में वारिश के चलते मद्दान कीृ partnered प्रभावित हो गया और इसके हालत इस तरी के हो गई है यह पांडाल कभी भी गीर सकता है और पांडान के अधर के अधर बारिश हुई है तेज आंदी चली है बारिश की चलते मत्दान प्रभावित आखरी घंटे का मत्दान प्रभावित हो सकता है ये बड़ी खबर इन दौर में जो दोपहर एक बेतर और तालीस प्रतिशत के आसपास के जो आखड़ा रहा था जो अभी अब डेट होकर कितना आता है वो हम आपको बताएंगे लेकिन आखरी के घंटे में जो मानने जाता है कि वोटिंग की प्रक्रा मेरे अफ्तार देखनी को मिल सकती है मौसम के चलते यहां प्रभावित हो सकता है मुंबई में भी तेज आंधी चली है यहां बिजनी का खंबा गिर गया ठाने बेलापूर रोड पर ये खंबा गिरा है खंबा गिरने से रास्ता बंद हो गया ये मुंबई की खबर आपको बता रहे हैं कि देखें यहां पर ट्राफिक चारी था और ऐसे में देखें खंबा गिर गया तेज आधी के बाद और उसकी वज़ा से इस रास्ते पर ट्राफिक बाधित हुआ है यह तस्वीरे मुंबई के आप देख रहे हैं ठाने बेलापुर रोड पर देखें किस तरह से खंबा गिरता है वह आप इन तस्वीरों में देख सकते हैं और गारी सवारों ने गारी को पीछे लिया यह देखें यह पूरा खंबा नीचे गिर गया और बड़ी खबर आपको बता रहे हैं वोटर्स तरन आउट अपडेट आ गया है शाम पांच बजे तक का माध्यप्रदेश में 68 दशल शून एक प्रतिशत वोटिंग हुई है मंदस्वार में पांट में तक एक अट दशल साथ चे परसंट वोटिंग हुई है MP की आठ सीटों पर वोटिंग जारी है देवास का अखड़ा मंदस्वार एक अट दशल पांच तीन प्रतिशत देवास में पांच में तक का ये वोटर्स टन आउट है धार में 67.55 परसंट मंसौर में 71.76 परसंट उजैन में 70.44 परसंट ये वोटर्स टन आउट है मदाता प्रतिशत है कितने मदाताओं ने वोट डाला है कितने प्रतिशत रहा है मतुदान का देवास में 71.53 पिसदी वोटिंग हुई है धार में 67.55 पिसदी वोटिंग हुई है मंसौर में 71.76 प्रतिशत वोटिंग हुई है तो ये पांच में तक का माधिर प्रतेश की आठ सीटों पर वोटर् आ रहे हैं बड़ी खबर तो हमारे साथ खास पैमान जुड़े हुए मेरी सयोगी रितु भी आप देख पारें वर्चुल सुड़ी से में साथ जुड़ी हुई है प्रवक्ता है अप्राजिता पांडे जी राजपास सिंग जी है बीजेपी की प्रवक्ता है और साथी वरिष्ट पत्रकार शरत जोशी जी है शरत जी जो यह पांट पे तक का वोटर स्ट अनाउट आया है 68.00 परसंट जो रहा है किस तरह से देख रहे हैं आप इसे मद्दान का प्रतिशत अन्य जो पिष्टे चुना हुए उसकी तुलना में मद्दान का प्रतिशत यह अच्छा है 68.01 प्रतिशत बहुत अच्छा प्रतिशत है और यह जिसा कि आपने बारीस का बताया रतला में भी दो बज़े जोड़दार ओलों के साथ पानी गिरा है रतला में भी कई लाकों में भी और जो अन्य इस्टानों पर जो मद्दान के दरों के बहार जो टेंट लगे थे और पर जादी दलों के जो टेबले लगी थी वहां भी यह टेंट धराशे हो गए हैं और बज़दान का जो प्रतिशत था ठोड़ा प्रभावित हुआ है और यहीं पानी नहीं गिरता तो निश्टान प्रतिशत बढ़ता लेकिन उसके बाद जैसे पानी रुका मद्दान के द शित्तर से पिचोतर प्रतिशत तक रस्लाम का जाएगा जैसा कि अभी बताएगा है कि तीन बज़े तक आठाट प्रतिशत था बदान 59 प्रतिशत जहाबा संसदी शेत्र का वह बढ़कर पिचोतर के आसफाल पहुँच जाएगा जी और और देशा के बताए रहे हैं अला कि अभी तकम देख रहे हैं सुस्ती जो है वोटर्स की नजरा रहे हैं कई जगा पर उत्सा भी देखा ठीक लोटिंग आपके पास पांडेजी भी जुड़ी हो नहीं हमारे साथ किस तरह से देख रहे हैं कितना आश्वस थे और कि किन सीटों को लेकर कि आप आश्वस थे जबार नजर आ रहे हैं आठ में से आठ का जिक्र कर रहे हैं कि पिछली बार मध्यप्रदेश में कितना था वोटिंग परसेंटेज कितने प्रतिशत था सेविंटी सिक्स परसेंट इस बार जिस तरीके से आपने कहा मौसम का महल भी बदल रहा है और ये प्रमान कर प्रमानित कर रहा है वोटिंग परसेंटेज यह और मैं एक और चीज़ यहां पर बताना चाहूंगी इंदौर सीट काम जिक्र कर रहे थे तो कुछ बाते छूट गई थी पिछली बार ब्रेक आ गया था भारती जनता पार्टी की प्रतियाशी को डराया धंकाया जब प्रतियाशी गया अपना नामांकन विद्वावर जी तो वह किसके साथ गया था यहाई विजय वर्गी के साथ पर यह प्रमानित नहीं कर रहा कि यह शब्द नहीं थे समित्राम महाजन जी ने कहा जो हुआ घगलत कहा यह पास premi control के फ़ोन आ रहे हैं कि वी जेपी को ये करने के आवशक्ता क्यों पड़ी हम नोटा को वोड देंगे लेकिन मैंने का नहीं बीजेपी का प्रत्याशी खड़ा है आप बीजेपी को वोड दीजिए ये उनका पूरा वक्तव्य था बिल्कुल था पूरा व्यक्तियाविए बट इस व्यक्तियाविए में यह साफ सुमित्रम आज़जी ने कहा था कि ये गलत हुआ ये करने की भारती जंतापार्टी को कोई जरूरत ये आवश्यक्ता नहींथी निम्स्तर की राजनीती पे उतरने केले बाक्ती जंता-पाथी को ना पति कगुत सब्सक्राबगा है पर सिक्का चल गया बात पूरी उस कर नहीं पाई उसका जवाब देजिए वासी मेशनी तर हम वोस्फा जाले इसमें अक्ष्म को हमने पड़ादीकारी बना दिया पड़ादीकारी नहीं बना यह बना दिया कि नहीं दिया है इसका क्या बात हुई यह जवाब है इंपोर्ट को अब्यार कर रहे हैं आप आप आपने आपने कहा ना हमने कोई पद दिया है और ना हम देने वाले हैं पर आखिर कुछ ने कुछ तो दिया होगा ना कुछ ने कुछ तो दिया होगा रहे मुद्धा तो कुछ और है है उसे स्विकार कर लीजे दराने धमद्दापी राजनीती है प्रशार करें ना प्रशार कर रही ना पेस्ता है बढ़ने कर रहे हैं कि लिए करें तो तो दिया हमने कुछ नहीं दिया हमने कुछ नहीं दिया लाखों सदस्य है अरे ठीक है ना जो आपके काडल वाले राजपाल जी देखिए अक्षे बंकी नहीं है सोधिया जी अक्षे बंकी बात नहीं आपर आप कॉंग्रेस मुक्त भारत की बात करते हैं बीजेपी खुद कॉंग्रेस यूगत होती जा रही है उस पे जवाद दीज उसने कॉंग्रेस देखिए उसने क्या कहा कि कारे करता है पर शार के आपके ने अलुद रहाट है उवार यह तैक हुए प्राजिता जी राजपाल जी शान उर यहां तो जाहिए शुक्षा वह उत्रहाइब कर बात करते स्य क्यूंत ताफा हो रहे हैं शान तो जाहिए राजपाल जी इंदि खिंगे राजपड़ जी ठीक ही ए आपको मिले पूरा वक्त एक प्लूक जाएगी आप आप अओडियू ब्लास्ट हो रहा है एक्च्युली आप सारी सीटों पर आश्वस्त हैं उन्तिस का लक्ष्रे के चल रहे हैं रखलाम खरगों ने सब क्या इस सिती आप टकर मान रहे हैं छोड़िये इंदॉर को आप चोड़िये कांग्रेस। नागर भहीन हमारी जो अनिता नागर है अनिता नागर सिंग चोहान है उसको लेकर ये बात हो रही है कि वो हमारी जोवट की बेटी है अली राजपूर की बहुए बहु बेटी और उच्च सिख्षित हमारों उमिद्वार के बारे में इतना अच्छी एक वातावरण है कि हम जित रहे हैं, कॉंग्रेस ने जरूर उहाँ पर प्रयास करा है, आदिवाशियों को बाटने का प्रयास करा है, कांतिलाज जी भुरिया और विक्राज भुरिया ने पिछले दिनों जिस परकार दे हमारे उमीदवार के परिवार के ओपर किचड उचालने का काम किया, वो किच विलाला में लोगों को बांड दे, रंतो आदिवासी चालने का है, तमजदार हो चुका है, यहाँ पर ओर कॉन्फिडेंस चालने का है, ठीक है, लोटूंगी, अब आज जता, आदिवाशियों को बहुत है, तक्कर तो बहुत है, अब आप देखेंगे कि भारती जनता पार पार्टी के खिलाफ कि आप उसको भाप नहीं पाए, तो अपराजिता जी, अगर इतना ही आदिवाशियों का साथ आपको मिल रहा है, तो कांतिलाल बूर्य चुनाओं से एन पहले क्यों बोलते हैं कि आदिवास की जिसकी दो पत्रिया हैं, तो दो लाख मिलेगा, उसकी आ पनाया नहीं कोई स्थान नहीं दिया, तो कांतिलाल बूर्या को आवशक्ता क्यों हुई, ऊपर से PCC अध्यक्स बोड़ी तू पत्वारी जिसकी दो उसको डबल, कांतिलाल बूर्या जी का जियक्तव यह है, उसको तोड़ मरोर कर पेश करने की यहां पर भारती जनता पार्टी की जो चेश्टा है, वो हो नहीं पाएगी, भूर्या जी ने हमेशा आदिवासियों का सम्मान किया है, उनके लिए बहुत काम किया है, अगर आप जाएंगे तो उनके इलाके में देखेंगे कि किस प्रकार से उन्होंने चीजों को बदलने का अपने उपर बेड़ा उठाया है, और वो निरंतर उनके लिए काम करते रहे हैं, अभी आपने देखा किस प्रकार से हमारी बियेलो बहु बेटी का अपमान हुआ, भारती जनता पार्टी जनता पार्टी जनता पार्टी और कांग्रेस के दोनों नेताओं का जंग देख रहा हूं में, मुझे आश्री बात का हुचा है कि जनता दो इस दोनों के मामलें के गायव हो गई है, क्योंकि यह चुनाव भारती जनता पार्टी वर्सेश जनता के बीच हो रहा है, जनता जिन भेंगई, बेरोदगारी, भेष्टाचार से संगश कर रही है, गास्टेड इसी चीज बजार से गायव हो गई है, उनको बन कर दिया गया है, यह तो चुनोती का समय है, किसको क्य क्या लाग भी लगा, यह तो चुनाव भारती जनता पार्टी का प्रभाव, पिछले वर्षों से बढ़ा इकों कि यह समाज वादियों का गड़ रहा है, और कामरेश हमेशा जित्ती आई है, लेकि दिलिप सिंग भुरिया को कामरेश से बीजी भी मिलाकर ठाकरी जीने दावेश सभी के अपसी तरफ हैं, लेकि तैय जनता को ही करना है, बहुत-बहुत शुक्री आप सभी का बातचीत के लिए, लेकिन हम चुनावी चर्चा है लगातार आगे बढ़ाते रहेंगे, और हर अपडेट आप तक मुचाते रहेंगे, फिलान रोकर एक छोड़ से ब